Hi friends, best business NB channel पर आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ब्रॉयलर poultry फार्म का फर्श कच्चा होना चाहिए या पक्का होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे फार्मर, नए फार्मर कंफ्यूजन में रहते हैं कि उन्हें कच्चा फर्श रखना है या पक्का रखना है। मैं आज आपको पक्का रखने से आपके क्या फ़ायदे होंगे, क्या नुकसान होगा, और कच्चा रखने से आपका क्या फ़ायदे होंगे, क्या नुकसान होगा, इन सभी विषयों पर हम बात करने वाले हैं। इसीलिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखना। और अगर कोई नए मित्र पहली बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में दिया हुआ बेल आइकॉन भी दबा दे, ताकि आने वाली ऐसी सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आप poultry शेड बना रहे हो और आपका बजट अगर ज़्यादा है तो आप पक्का फर्श बना सकते हो। जी हाँ दोस्तों, पक्का कंक्रीट का फर्श बना सकते हो। उसके फ़ायदे मैं आपको बता दूं, उसके बाद उसके नुकसान आपको बताता हूँ। अगर आप पक्का फर्श बनाते हो तो सबसे ज़्यादा खर्चा आता है पक्के फर्श में। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारा, क्योंकि उसे कंक्रीट का बनाना पड़ता है करके उसमें बहुत सारा खर्च होता है। लेकिन सबसे बड़ा फ़ायदा होता है कि जब आप poultry शेड को साफ़ करते हो बैच निकलने के बाद, तब दोस्तों आप पूरी तरह से उसे पानी से धो सकते हो। जी हाँ दोस्तों, पूरी तरह से उसे पानी से धो के साफ़ कर सकते हो। पानी से धोने में ये फ़ायदा होता है दोस्तों कि पूरी तरह से जो लीटर होता है वो poultry शेड के अंदर से निकलता है। अगर आप पक्के फर्श को पानी से धोगे तो पूरी तरह से क्लीन हो जाएगा। दूसरा एक फ़ायदा कि आपको बार-बार गिरे हुए गड्ढों में मिट्टी वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं होती पक्का फर्श होने के कारण, क्योंकि पक्का होता है। साथ ही मुर्गियाँ मिट्टी खाने से भी बच जाती है। ये आपके दो फायदे हो गए। बारिश की मौसम की जो बैचेस होती है दोस्तों, उसमें अक्सर लीटर गिला रहता है, क्योंकि क्या होता है कि नीचे के मिट्टी से थोड़ी नमी मिलती है लीटर को। लेकिन अगर आपका फर्श पक्का है तो लीटर और मिट्टी के बीच में फर्श रहेगा, इन दोनों का संपर्क टूट जाएगा। इसीलिए बारिश के दिनों में आपका फ़ायदा होगा कि आपका लीटर ज़्यादा गीला नहीं रहेगा। और अगर लीटर गीला नहीं रहेगा, इसका मतलब अमोनिया ज़्यादा नहीं बनेगा, वेंटिलेशन सही रहेगा, आपके यहाँ पे बीमारी का खतरा कम हो जाएगा, आपका मुनाफा बढ़ेगा। साथ ही दोस्तों, पक्के फर्श में सबसे बड़ा फ़ायदा होता है कि जो चूहे होते हैं वो अपना बिल नहीं बनाते, जो फीड होता है उसे खाते नहीं है। अगर फीड को खाएंगे तो फीड झूठा होगा, वही फीड आप मुर्गियों को दोगे तो उसमें बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने का डर होता है अगर चूहों का बिल रहा तो। पक्के फर्श में चूहों का बिल होता ही नहीं है। साथ ही दोस्तों, चिड़ियों के भी छोटे-छोटे बिल नहीं होते हैं। उसके बाद पक्के फर्श पर चूने की पुताई इतनी इजी होती है और बहुत कम चूना लगता है। ये सभी फायदे होते हैं दोस्तों पक्के फर्श के। लेकिन पक्के फर्श में छोटे बड़े नुकसान भी होते हैं, तो उसके नुकसान के बारे में भी आपको बता दूं। मान लो आपके यहाँ पे गलती से कोई ड्रिंकर की लेटर चूहे ने या गलती से कहीं कट गई, या फिर आपका ड्रिंकर लीकेज हो गया और नीचे पक्का फर्श है तो दोस्तों टैंक में से जो पानी लीकेज हो रहा है ड्रिंकर के माध्यम से या लेटर के माध्यम से, तो उससे आपका लीटर बहुत ज़्यादा गीला हो सकता है। जी हाँ, क्योंकि नीचे पक्का फर्श है, पानी पूरे लीटर में फैलेगा। इससे आपको बुरादा ज़्यादा डालना पड़ेगा और बुरादा आपका गीला बुरादा जल्दी सूखेगा भी नहीं, ये एक प्रॉब्लम आता है। बेमौसम जो बरसात होती है ना दोस्तों, बेमौसम बरसात हो या फिर बारिश में अगर गलती से पर्दा एक आधी जगह का उड़ गया या गलती से पानी अंदर आ गया तो वो समय में भी दोस्तों नीचे अगर पक्का फर्श है तो आपके चूज़े ज़्यादा से ज़्यादा गीले रहेंगे। जी हाँ, और वो अगर छः सात घंटे के ऊपर गीले रह गए तो दोस्तों थोड़ा बीमारी का खतरा और भी बढ़ जाता है पक्के फर्श में, क्योंकि पक्के फर्श में जो पानी है वो पूरे शेड में, अगर आधा शेड भी गीला होता है तो वो थोड़ा पूरे शेड में नीचे से फैल जाता है, क्योंकि नीचे पक्का फर्श है, लीटर बहुत फास्ट गीला होता है। पक्के फर्श में एक प्रॉब्लम बारह महीने यानी पूरे साल भर रहता है दोस्तों कि जो आपका डिंकर होता है पानी का, उसके नीचे हमेशा आपको गीला दिखेगा। हर दो तीन दिन बाद आपको वहाँ पे बुरादा डालना ही पड़ेगा, क्योंकि नीचे पक्का फर्श है करके पानी जो है वो ज़मीन में जाएगा नहीं, वही रहेगा, वही फैलता रहेगा करके आपको हमेशा बुरादा डालना पड़ेगा। poultry में क्या करते हैं, शुरू में कम जगह देते हैं, फिर उस जगह को बढ़ाते हैं, फिर और बढ़ाते हैं, फिर बाकी में पूरा खोल लेते हैं। अगर आपके poultry शेड में पक्का फर्श है तो ये जो जगह खोलने के पार्टीशन है ये आपको मजबूत लोहे के बनाना पड़ेगा कि आप उठा के उसको कहीं भी रख सको, क्यों कि इसमें पक्के फर्श में आप कहीं भी बाम्बू गाड़ के उसको आजू बाजू में फारी वगैरह रस्सी वगैरह बन के पार्टीशन नहीं कर सकते, यानी देसी जुगाड़ वाला पार्टीशन आप कर नहीं सकते, आपको पक्का ही पार्टीशन रखना पड़ेगा। पक्के फर्श पे दोस्तों गर्मियों के दिनों में चूज़ों को ज़्यादा गर्मी होती है, फिर वो चूज़ा रहे या फिर आपका बड़ा बर्ड्स रहे। और उसके साथ साथ ठंडियों के दिनों में भी दोस्तों जो छोटे चूज़े रहते हैं उनको जो फर्श है वो बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाता है करके उनके पैरों को इन्फेक्शन देखा गया है, ब्रूडिंग के वक्त दिक्कत आती है पक्के फर्श में। ये हो गए दोस्तों पक्के फर्श के नुकसान। अब मैं आपको कच्चा अगर आप मिट्टी का फर्श रखते हो तो उसके फ़ायदे और उसके नुकसान बता दूं। सबसे बड़ा फ़ायदा ये है दोस्तों कि आपके poultry शेड में बनाते समय लागत एकदम कम हो जाएगी, क्योंकि कंक्रीट का पक्का फर्श बनाने के लिए बहुत ज़्यादा लागत आती है। ये लागत अगर आपकी यानी ये पैसा अगर आपका बच गया तो आप कम से कम पंद्रह से बीस परसेंट फॉर्म ज़्यादा बड़ा कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, आपका पंद्रह से बीस परसेंट फॉर्म बड़ा हो जाएगा इन्हीं पैसों में। दूसरा, कच्चा अगर फर्श है तो डिंकर में से जो थोड़ा थोड़ा पानी गिरता है या मुर्गियाँ पानी गिराती है, ऐसे समय में मिट्टी उसे सोख लेते हैं। इस कारण पूरे poultry शेड के अंदर आपके जितने भी डिंकर लगे हुए हैं उनके नीचे आपको ज़्यादा गीला महसूस नहीं होगा। और गीला महसूस नहीं होगा करके आपका जो बुरादा है, जो पक्के फर्श में हम ज़्यादा से ज़्यादा बुरादा डालना पड़ता है, बुरादे का पैसा बचेगा, आपकी मेहनत बचेगी। साथ ही दोस्तों, गर्मी के दिनों में जो मिट्टी होती है ना, वो नेचुरल ठंडक पैदा करती है। जी हाँ, नेचुरल ठंडक के कारण आप गर्मियों के दिनों में जो बर्ड्स है, वो चूज़े हो या बड़े बर्ड्स हो, उन सभी को राहत मिलेगी। और मान लो ठंडियों के दिनों में फर्श इतनी मिट्टी ठंडी नहीं होती है, इसीलिए दोस्तों आपको ब्रूडिंग के वक्त मिट्टी का अगर आपका नीचे का फर्श है तो उसमें ज़्यादा ठंडक आपके चूज़ों को मिलेगी नहीं, आपको उतनी तेज़ ब्रूडिंग नहीं करना पड़ेगा। ये ठंडी के मौसम में भी आपका ब्रूडिंग में पूरी तरह से फ़ायदा हो जाएगा। अगर बेमौसम बारिश होती है, आपको पता होगा बेमौसम बारिश जब होती है तब उसके साथ हवा चलती है। ऐसे समय में poultry शेड के अंदर कहीं ना कहीं से पानी घुसता ही है। ज़्यादातर लोगों के पर्दे आधे खुले या पूरे खुले होते हैं और ऐसे समय में बेमौ बेमौसम बरसात होती है। तो दोस्तों हवा के कारण poultry शेड के आधे तक पानी आता है बेमौसम बरसात में। लेकिन अगर आपके poultry शेड के अंदर कच्चा फर्श है और कितने भी ज़ोरों से पानी आता है, अगर आपका आधा poultry शेड भी गीला होता है तो poultry शेड पूरा गीला नहीं होगा। जितना आपका poultry शेड गीला हुआ है वो ज़्यादा से ज़्यादा दो घंटे के अंदर ही पूरा पानी ज़मीन नीचे सोख लेगी, क्योंकि आपका कच्चा फर्श है। आप उस पर जल्द से जल्द बुरादा डाल के जल्द से जल्द उसे सुखा सकते हो। क्यों कि ज़मीन जो ऊपर का पानी आया हुआ है उसे खींच लेती है और बुरादे को भी जल्दी सुखा देती है। इससे क्या होगा, अगर आपका लीटर जल्दी सूख जाएगा तो आप उस पर चूना मार के तुरंत चूज़ों को पूरा poultry शेड में पेश दे सकते हो, क्योंकि नीचे का लीटर अगर गीला हुआ और आपका चूज़ा डट गया तो ऐसे समय में बीमारी आने के प्रतिशत बढ़ जाते हैं। इसीलिए अगर कच्चा फर्श है तो आप लीटर को जल्दी सुखाने में आपको मदद मिलेगी। कच्चे फर्श में आप कहीं भी लकड़ी या लोहे की सलाख को ठोक के गाड़ सकते हो, उसको कोई भी पॉलीथीन वगैरह, पन्नी वगैरह, प्लास्टिक लपेट के आप बीच बीच में कहीं भी पार्टीशन कर सकते हो। ये सिर्फ कच्चे फर्श पे ही आपको देसी जुगाड़ करने का मौका मिलता है। फिर आप वो पार्टीशन धीरे धीरे कितना भी इधर उधर सरकाते जाओ, आप कच्चे फर्श पे कैसा भी पार्टीशन बना सकते हो। अगर मान लो आपका कोई डिंकर लीक भी है या फिर लेटर चूहे ने काट दिया, कुछ भी हो गया, अगर टैंक का पानी कच्चे फर्श पे आ रहा है तो दोस्तों वही के वही सूखता है, यानी ज़मीन उसे नीचे खींच लेती है, वो ज़्यादा लीटर गीला नहीं करता, आपका वहाँ पे भी बुरादा बचेगा और आपका ज़्यादा फॉर्म गीला नहीं होगा।
मान लो आपके poultry शेड में कच्चा फर्श है मिट्टी का, और आपको लगता है कि मिट्टी में बहुत बड़ी दिक्कत होती है, अब आपको पक्का कंक्रीट का फर्श करना है तो आप उसे कर पाओगे। लेकिन अगर आपके पास पक्का है तो आप उसे मिट्टी वाला नहीं कर पाओगे, इसीलिए कच्चे को आप कभी भी पक्का कर सकते हो। अब मैं आपको बता दूं, अगर आपके पास कच्चा फर्श है तो आपके नुकसान क्या होते हैं। इसमें ज़्यादातर दोस्तों चूहे जो है वो ज़्यादा बिल बनाते हुए देख, देखे, देखे जाते हैं। साथ ही चूहे जो है वो फीड भी खाती है, दाना भी खाती है और बीमारी भी फैलाते हैं। उसके साथ साथ दोस्तों चींटियाँ वगैरह के आपको छोटे छोटे छेद भी ज़्यादा मिलेंगे। सफाई करते वक्त आपको थोड़ी तो दिक्कत होगी, क्योंकि पहले तो आपको poultry शेड पूरी तरह से लीटर साफ़ कर लेना है। फिर लीटर साफ़ करते समय लीटर के साथ मिट्टी बाहर चली जाती है, उस मिट्टी को आपको पूरा लेवल, नई मिट्टी डाल के poultry फर्श को पूरा लेवल करना है। फिर उसके ऊपर पानी मारना है, उस पानी को दो तीन दिन सूखन देना है। उसके बाद आप उस पर पुताई नहीं कर सकते हो चूने की। चूने की पुताई करने के पहले आपको उस पर गोबर वगैरह की पुताई करनी पड़ेगी। इसमें लेबर चार्ज ज़्यादा लगता है, मिट्टी और गोबर ज़्यादा लगता है, इसीलिए आपको चूना का जो पाउडर आता है वो सिर्फ फेंकना पड़ेगा ऊपर से, इसमें आपकी चूना पाउडर ज़्यादा लगेगी। साथ ही आपको थोड़ा सा लीटर की जो मोटाई है वो ज़्यादा रखना पड़ेगा। अगर आप बहुत ही कम मोटाई रखते हो तो चूज़े जो है वो पूरे मट्टी में दिन भर खेलते रहते हैं, वो मट्टी के अंदर छोटे छोटे गड्ढे बनाते हैं और उसमें बैठ के पूरे पंख हिलाते हैं। इससे उनका शरीर भी गंदा होता है। अगर आपका बर्ड्स दिखने में जितना वाइट दिखना चाहिए उतना नहीं दिख पाता, ये भी एक छोटी सी प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन कच्चे फर्श में जो मैंने आपको इतने बड़े नुकसान बताया वो कोई मायने नहीं रखते। मैं तो बोलता हूँ कि सभी बॉयलर फार्म वाले कच्चा फर्श ही यूज़ करें और कच्चे फर्श को ही रखे, पक्के फर्श में पैसा बर्बाद नहीं करे, भले अपना poultry शेड ज़्यादा बड़ा बनाए। साथ ही दोस्तों ये छोटे मोटे प्रॉब्लम को मैनेज करके आप इजीली बिजनेस कर सकते हो कच्चे फर्श में ही, पक्के फर्श के पीछे ना लगे। आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके ज़रूरतमंद दोस्तों में शेयर कीजिएगा। आप सभी का धन्यवाद।